कि अभी रमजान में जब मस्जिद अक्सा में मुसलमान नमाज पढ़ने ऐसे जाया करता था, ऐसे, तब उसको लातों से मारा जाया करता था।
अच्छा, उदय पता सब है।
जब वो दुआ में अल्लाह को याद करता था तब उसको धक्का दिया जाता था।
ओ भाई साहब, हैं ऐसा क्यों?
आप सोचिए ये कौन लोग हैं कि इजरायलियों से मैं इतना कह दूं कि तुम जितना भी जुल्म उठा लो, जितना भी कर लो, जितना ही मार लो, जितना ही पीट लो, जितने अत्याचार कर लो, ताबूत सकीना तुम्हारे हाथ में नहीं आएगी।
हम्म, अच्छा,
ताबूत सकीना इजराइलियों की ताकत थी, यहूदियों की ताकत थी। जब ये जंग में जाया करते थे उसी बक्से को लेके जाया करते थे। इन्होंने कई
अच्छा,
तो यहूदी इसराइल में रहते हैं।
जंग फतेह की है। वो एक जादुई बक्सा था जिसे सेना निकलती थी।
हाँ,
तौरेत की ओरिजिनल कॉपी है उसके अंदर, जिसका नाम है ताबूत सकीना। जो भी आपकी वीडियो सुन रहा होगा, इस देश में जो इजरायली यहां रह रहा होगा, वो मेरी बात
कह रहा है ताबूत सकीना में उसमें से सैनिक निकलते रहते हैं, जादू ही है वो। हाँ, ऐसा कुछ है।
ये है रियल में?
सुनकर उसके रोवे खड़े हो जाएंगे।
हाँ, पता नहीं।
जो मैंने आपको बताया कि नमाज पढ़ते वक्त लोगों को मारा गया, दुआ करते हुए लोगों को मारा गया, ऐसे तर-, किताब खोल के तराबी पढ़ रहे हैं, ये पावन किताब है, इसको लातों से मार रहे हैं वो लोग। एक लाख चौबीस हजार नबी जो की सजदा किए हैं, नमाज पढ़े हैं, मस्जिद अक्सा में उन्होंने नमाज पढ़ाई थी एक लाख चौबीस हजार नबियों को।
हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल Reaction Baba में।
Reaction Baba में।
मेरा नाम है राम।
मेरा नाम है दीक्षा।
तो गाइस आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, बहुत हटके टॉपिक है। आजकल इजराइल और फ़िलिस्तीन में जो आप लोगों को पता है जो वाकयात हो रहे हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं, युद्ध हो रहा है, क्या सब हो रहा है आप सबकी नज़रों के सामने, उसी से रिलेटेड हमें एक वीडियो मिली है। बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड है वीडियो, आप लोगों ने इतने सारे कमेंट्स करे थे तो हमने सोचा क्यों ना इस वीडियो पे ही रिएक्शन करा जाए। तो आप लोगों को गाइस पहले मैं टॉपिक का नाम बता देता हूँ, एक्चुअल में क्या है। हाँ, एक second, wait a minute guys. tabootesakeena क्या है? ताबूत तो मुझे पता है, ताबूत एक शायद उसको बोलते हैं जो कि जब कोई बंदा मर जाता है उसके अंदर एक लकड़ी का असर रहता है, उसके अंदर उसको ढक के जब जमीन में गाड़ा जाता है उसको ताबूत बोलते हैं। लेकिन tabootesakeena क्या है, जिसके लिए इजराइल के लाखों सैनिकों ने फ़िलिस्तीन के मस्जिद पर हमला किया है। एक पंडित ने इसको क्लियर किया है, हिंदू पंडित ने, क्या सब है, क्योंकि, अ, थंबनेल देख के तो यही पता चल रहा है। उम्मीद है वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी और आप लोगों को मज़ा आएगा, सीखने को मिलेगा, जनरल नॉलेज बढ़ेगी और देश में क्या चल रहा है ये सब भी अच्छे से पता चलेगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो गाइज प्लीज़ इस वीडियो को और आप चाहते हैं आपको ऐसे reaction videos भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को भी और गाइज वीडियो एंड तक आप लोग जरूर देखें ताकि आपको, अ, चीज़ें अच्छे से क्लियर हों।
लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
तो आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। Let's play.
Let's play.
हाँ, समझ गए?
नमस्कार, मैं हूं देव। इसमें आप देख रहे हैं लोकतंत्र टीवी। इजराइल और फिलिस्तीन के हमले के बाद अब देश ने करवट ले लिया। आप सोचिए कि जिस देश का प्रधानमंत्री जाहिर तौर पर इजराइल के समर्थन में हो, अमेरिका के समर्थन में हो, और देश के तमाम लोग यानी कि बड़े-बड़े सेलिब्रिटी जैसे शाहरुख खान और यूनिवर्सिटी के बच्चे वो फिलिस्तीन के साथ हो, तो समझिए उस देश का क्या ही मंजर होगा। दरअसल फिलिस्तीन के समर्थन में देश के तमाम लोग खड़े हैं और भारत के राजा किंग ऑफ इंडिया यानी कि प्रधानमंत्री वो इजराइल के समर्थन में है। कहा जा रहा है कि इजराइल से व्यापारिक संबंध है, तरह तरह की बातें चल रही है। लेकिन इस विषय पर खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ बाल योगी महंत जी जुड़ चुके हैं।
अच्छा,
महंत जी, कैसे देख रहे हैं पंडित जी? आप तो बड़े बारीकी से इस्लाम को मानने वाले हैं, इस्लाम को जानने वाले हैं, कुरान के कुरान को पढ़ते हैं, कैसे देख रहे हैं ये बड़ा इतना बड़ा मसला जो है?
अच्छा कुरान को पढ़ते हैं वो पंडित हो गए अच्छा हाँ।
देखिए, आपको पता है ये मसला क्या है? जैसे मान लो मैं मंदिर, ये मेरे मंदिर है, मैं यहाँ पूजा कर रहा हूँ, तो अपने इस माइक से मेरे सर पे मारना शुरू कर दो, मुझे धक्का देना शुरू कर दो।
हम्म हम्म
सेम वही पैटर्न वहां पे। मैंने ये एक नहीं हजार वीडियो आई है कि अभी रमजान में जब मस्जिद अक्सा में मुसलमान नमाज पढ़ने ऐसे जाया करता था ऐसे, तब उसको लातों से मारा जाया करता था। जब वो दुआ में अल्लाह को याद करता था तब उसको धक्का दिया जाता था।
हम्म, ये गलत है।
आप सोचिए ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जिनको उन्होंने अपनी जमीन दी रहने को,
यहूदी।
यहूदी, इजरायली,
हम्म यहूदी कौन
यहूदियों को ज़मीन दी थी ना फ़लस्तीन में।
और ये याकूब के ही याकूब ही याकूब के ही नाम से इनका वंशज है।
वंशज हैं? हम्म यहूदी
हाँ, और ये ये जिसको ढूंढना चाह रहे हैं, जो ये चाह रहे हैं,
फिलिस्तीन में।
जो मांग रहे हैं, जो इनकी खोज है, वो इनको नहीं मिलेगा। जिसका नाम है ताबूत सकीना। जो भी आपकी वीडियो सुन रहा होगा, इस देश में जो इजरायली यहां रह रहा होगा, वो मेरी बात सुनकर उसके रोमे खड़े हो जाएंगे
हम्म हम्म
हम्म।
कि इस पंडित को ताबूत सकीना के बारे में कैसे पता, क्योंकि मुसलमानों को भी इसके बारे में नहीं पता है।
क्या है ताबूत सकीना, क्या है पर महाराज जी?
अच्छा।
ताबूत सकीना इजराइलों की ताकत थी, यहूदियों की ताकत थी। जब ये जंग में जाया करते थे उसी बक्से को लेके जाया करते थे। इन्होंने कई जंग फतेह की है। वो एक जादुई बक्सा था जिसे सेना निकलती थी। तौरेत की ओरिजिनल कॉपी है उसके अंदर। कई नबियों के पहने हुए कुछ उनके चीजें हैं, उनके कपड़े हैं उनके अंदर। वो एक ताकतवर बक्सा है। और जो ये दीवालों में जाके रोते हो ना आप लोग, ये इजरायली रोते हैं।
अच्छा।
ये पक्के मकान इनके इनके पहला पक्का मकान बनता ही नहीं था, ये कपड़े के मकान में रहते थे। ये इजराइलों का इतिहास है। जितने भी इजराइली मेरी वीडियो सुन रहे होंगे उनके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि हिंदुस्तान का एक पागल सा दिखने वाला बाल योगी महाराज मेरी पोल खोल दिया।
हम्म
ये लोग मतलबी होते हैं। ये लोग ये इस एक चीज मैं बताता हूं, इनका कॉन्फ्लिक्ट क्या है इस्लाम में।
मतलब मत मतलब मतलब है।
अल्लाह ने चार किताबें आसमानी भेजी, तौरेत, अंजीर और एक और है, और कुरान एक और किताब है।
अच्छा कॉन्फ्लिक्ट क्या है? मतलब इंग्लिश भी आती है इनको अच्छे से पढ़ा लिखे हैं।
चार किताबें भेजी। उन चारों में तीन किताब जो है वो एक एक उम्मत के लिए एक एक नबी के हाथ से भेजी। वो उसी उम्मत के लिए थी और उसी के लिए थी। लेकिन जो लास्ट पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब आए, उनको जो कुरान मिली वो पूरे इस्लाम के लिए थी, पूरे उम्मत के लिए थी।
कायनात।
एक लाख चौबीस हजार नबी जो की सजदा किए हैं, नमाज पढ़े हैं हमारे नबी मोहम्मद साहब के मार्फत से।
हम्म
मस्जिद अक्सा में उन्होंने नमाज पढ़ाई थी एक लाख चौबीस हजार नबियों को।
ये इस फिलिस्तीनियों का मानना है। और यहूदी, यहूदियों का था, हिटलर ने भगाया कुत्तों की तरह, तुमने उनसे कब्जा करवा लिया। देश के प्रधानमंत्री को अगर विदेश नीति ये बात करनी चाहिए तो क्या वो हमको बताए कि जब वो 2017-18 में फिलिस्तीन इजराइल की यात्रा जब वो किए थे तो हाइपेनेशन थ्योरी जो उन्होंने दी थी कि ना हम इजराइल के भी साथ हैं और फिलिस्तीन के भी साथ हैं, जबकि हमारे देश में भी स्वतंत्रता सेनानी हम रह चुके हैं, हमारे लोग रह चुके हैं, हमने भी ब्रिटिश अंग्रेजों से अपने देश को आजाद कराया है। तो क्या अगर फिलिस्तीनी के हमास जो कि वहां का गांजा पट्टी का वहां इलेक्शन भी जीतता है, पब्लिक सपोर्ट भी करती है उसको, चरमपंथी अगर वो करते हैं, तो क्या हमारे माओवादी और नक्सलवादी ऐसे नहीं है हमारे यहां पर?
गांजा बोल रहा है, जबकि गाजा नाम है उसका, गांजा।
क्या हमारे यहाँ पे और भी लोग नहीं है जो जो अपने लिए अधिकार मांग रहे हैं, अपने लिए अलग मांग रहे हैं?
पंडित जी को बहुत तगड़ा ज्ञान है।
फिर आप खालिस्तान को क्या कहोगे? आप एक खालिस्तान के लिए कनाडा जैसा तोड़ दिए, वो आतंकवादी एजेंडे चला रहे थे आपके कहने के अनुसार, तो फिर आप ही तो आतंकवादी का साथ दे रहे हैं ना इजराइल का, क्योंकि वो दूसरे के मुल्क पे कब्जा कर रहा है।
बाबू तो सो गए।
अमेरिका इसमें अपना बदला लेना चाह रहा है। अमेरिका चाह रहा है कि ईरान बोल दे और एक और मुसलमान कंट्री को हम तबाह बर्बाद कर दे, जैसे इराक को किए थे। ये बहुत मसला है। आप पूछो हमें कैसे पता?
कैसे पता?
यूपीएससी स्टूडेंट है हम, मोदी की तरह अंडपंग टेक नहीं है,
ओहो
हैं।
योगी जी की तरह घंटी नहीं बजाते, नहीं करते हम।
ओ मोदी जी की तरह अंगूठा छापनी है, ऐसे बोल रहे हैं।
इसलिए मैंने आपको जो रिपोर्ट दी उसमें इजरायलियों को भी शामिल किया।
<laughs> मतलब ये चिढ़ते हैं मोदी से और योगी जी से।
अब आते हैं इजरायलियों के इतिहास पे, और मैं आपको अच्छी बात बता दूं। जैसे मान लीजिए हम सब हिंदू हैं, आपके कुल देवता अलग होंगे, हमारे कुल देवता अलग होंगे, किसी के अलग होंगे। क्या मैं अपने कुल देवता के पास जाऊंगा तो क्या आप हमें खड़े होकर वहां से लात मार के भगा देंगे? जबकि हमारे पूर्वज, हमारे धर्म का एक ही है, अल्लाह। जब फिलिस्तीनी मस्जिद अक्सा में जाते थे, एक हाँ, और आज उनको क्या किया गया बताया आपको? क्या किया गया? आज आपने बम ब्लास्ट कर दिया। इससे पहले आप मस्जिदों में हमला करते थे, तो मस्जिदों पे हमला करने वाले आप इस्लाम में कैसे मानने वाले हो सकते हो? जबकि इस्लाम कहता है, ये कुरान कहती है, ये कुरान कहती है कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का, इस्लाम का कत्ल है अगर कोई बेकसूर मारा जाए। आज आपके बम ब्लास्ट में आप लड़ाकुओं से नहीं लड़ रहे हो, हमास से नहीं लड़ रहे हो, आप आप अवाम से लड़ रहे हो, आप अवाम पे बम चला रहे हो, आम लोगों को मार रहे हो, उसमें बच्चे तबाह हो रहे हैं, मर रहे हैं, कर रहे हैं। अब भारत ने कभी ऐसे देश, ऐसे युद्धों का समर्थन नहीं किया।
लेकिन मोदी जी तो कर रहे हैं।
काला इतिहास है इस देश के प्रधानमंत्री के लिए। हमारा देश उस वक्त से लेके आज तक, याद करिए, जब हथियारों की ओर यूएसए और यूसीआर का चल रहा था तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट बनाकर हमने कहा था ना हम यूएसए का साथ देंगे ना हम यूएसआर का साथ देंगे। हम तृतीय विश्व की मांग करके तृतीय विश्व युद्ध में हमारा संस्थापक देश रहा है, नेहरू जी संस्थापक रहे थे उसके। हमने कभी हिंसा का नहीं दिया था,
निशस्त्रीकरण का प्रचार किया था।
प्रचार किया था, निरस्त्रीकरण का प्रचार किया था। और आज तक हमें अगर पाकिस्तान के पास परमाणु ना होता तो हमें पर, और चाइना के पास परमाणु ना होता तो हमें भी परमाणु जमाने की कोई जरूरत नहीं थी। हम जियो जियो और जीनो दे की भाषा में बात करते थे, लेकिन इस देश के प्रधानमंत्री ने काला इतिहास दिया। आज अगर वो मानते हैं तो क्या 40 करोड़ मुसलमान की आस्था इजरायलियों से बड़ी हो गई? 40 करोड़ लोगों की जिन्होंने अल्लाह और कुरान की बात करके मोदी जी मस्जिद में जाके बोलते थे, क्या उनसे बड़े हो गए इजरायली? क्या नरेंद्र मोदी अल्लाह से बड़े मानते हैं इजराइल को? ये मेरे भी तो सवाल ही, मेरा नहीं आम मुसलमान का सवाल है।
चलिए, कहा जा रहा है कि इजराइल पर हम्म मैं कह रहा हूँ
मोदी जी पे सवाल करिए ना आप। अगर मोदी जी ने यह फैसला दिया है तो उन्होंने क्या सोच के दिया?
हम्म पेगासस,
देखिए, कहीं ना कहीं यह चुनावी तौर पे समर्थन है इजराइल का, राजनीतिक और विदेश नीति देख के नहीं है। पहली बात, कहीं ना कहीं मुझे एक बात का एहसास तो है, और मैं बहुत बस ये जानिए कि मेरी आग कुछ मैं बोल नहीं सकता इस पे, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि इस देश के प्रधानमंत्री ने नरसंहारों की लिस्ट में इंडिया को जोड़ दिया। आज इन, आज से इंडिया भी नरसंहारक देश में आने लगा।
अच्छा।
लेकिन कांग्रेस पार्टी ने तो फिलिस्तीन का समर्थन किया सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में, जिस तरीके से बैठकों बैठक में कांग्रेस,
जो क्रांतिकारी होते हैं, जिन्होंने देश आज़ाद किया है, जिनके पूर्वज इस देश में शहीद होते हैं ना, उनको पता है फिलिस्तीनियों का दर्द, आपको पता होना चाहिए। कांग्रेस ने इस देश को आज़ाद कराया, महात्मा गांधी, नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह। अगर उस वक्त हम स्वतंत्रता सेनानी थे तो क्या आज फिलिस्तीन स्वतंत्रता सेनानी नहीं है? क्या वो आतंकवादी है? क्या वो अगर अपने मन, मैं अगर अपने राम मंदिर जाऊं मुझे वहां से भगाया जाए, या मान लीजिए मुसलमान आके वहां कब्जा कर ले और हिंदुओं को भगाना शुरू कर दे राम मंदिर से, तो क्या हम इस चीज को अपना विरोध नहीं करेंगे?
वो भी तो स्वतंत्रता सेनानी भी कहलाएंगे।
वो भी कहलाएंगे स्वतंत्रता सेनानी।
लेकिन शाहरुख खान ने भी तो फिलिस्तीन का समर्थन किया है पंडित जी।
देखिए, किया है, लेकिन मैं चाहता हूं कि सभी इस्लामिक कंट्रियां 10-15 लोगों को मिलाकर एक टीम बनाकर इंडिया से, फ़िलिस्तीन से, टर्की से वहां भेजे और सारी इस्लामिक कंट्रियां एक होकर इजराइल को मिटा दें, खत्म कर दें, खत्म कर दें।
इजराइल को खत्म कर देना।
इजराइल नहीं खत्म होगा, बहुत पावरफुल कंट्री है इजराइल,
है
आओ अब इजराइल खत्म ही होने वाला है।
अमेरिका है इजराइल के पीछे,
नहीं होगा।
और चाइना कहाँ जाएगा, रसिया कहाँ जाएगा?
हाँ वही बोला था, अमेरिका है, अमेरिका इजराइल के साथ मिला हुआ है,
भारत भी तो है।
अरे तो मैं क्या, तो फिर आप, आप रसिया, रसिया तो आप जान रहे हैं ना, चाइना और रसिया और चाइना अगर मिल जाते हैं तो इंडिया और भारत कब तक टिके जाएंगे बता दीजिए।
तो भारत में रह के भारत की बुराई कर रहा है।
कंपेरिजन देखिए ना आप, इंडिया अमेरिका के बाद रसिया का ही तो नंबर आता है। रसिया भी कभी भी अमेरिका रसिया के सामने, रसिया अमेरिका के सामने आने की भूल करता है। आपको कोट क्योटो युद्ध याद है कि नहीं याद है? आप लोग पढ़े ही नहीं होंगे, पता नहीं भाई, मैं कह रहा हूँ ना, आप लोग मोदी जी वाले हैं, छोड़िए आपको नहीं जानकारी है। मैं इतना जानिए बस आप कि इजराइलियों से मैं इतना कह दूं कि तुम जितना भी जुल्म उठा लो, जितना भी कर लो, जितना ही मार लो, जितना ही पीट लो, जितने अत्याचार कर लो, ताबूत सकीना तुम्हारे हाथ में नहीं आएगी। क्योंकि फिलिस्तीन का मुसलमान अपने वतन अपने धर्म के लिए इतना पक्का है। अगर वो आतंकवादी थे तो क्या राम भक्त और राम सेवक जो हमने कार्य सेवक किए थे, क्या हम भी आतंकवादी थे राम मंदिर में?
तो आप फिलिस्तीन के समर्थक हैं, जबकि आपका, आपका प्रधानमंत्री, इस देश का प्रधानमंत्री इजराइल के समर्थन में, आपको तो देश के साथ खड़े रहना चाहिए।
हाँ, देश के प्रधानमंत्री को विचार करना चाहिए और उनकी जो इच्छा है और जो ताकत है वो जो चलेगी वो मानवीय लोगों पे चलेगी, आध्यात्मिक लोगों पे नहीं चलेगी। मैं एक संत हूं और मेरे ऊपर किसी का नहीं चलता, सिर्फ मेरे महाकाल के अलावा, तो मैं किसी का हुक्म नहीं मानता।
चलिए,
देश के प्रधानमंत्री को फिर एक बार होना चाहिए कि क्या अपनी ही जमीन की मांग करना, अपने ही देश के लिए लड़ना, अपने ही लोगों को बचाना और जो चीजें मैंने दी उसी को वापस लेना, क्या ये आतंकवाद है? और उन्हें आतंकवाद दिखेगा क्योंकि उनको किसा-, किसान आंदोलन भी आतंकवाद दिखा था, उनको मणिपुर, मणिपुर चलता रह गया, मणिपुर भी तो आतंकवाद है, दिखा मणिपुर, बोला कोई कितनी आग लगी वहां पे, बेटियों का रेप हुआ, उस पर नहीं बोलेंगे, उसका साथ दीजिए ना, जाइए वहां पे।
हम्म,
तो इजराइल कोई, अरे ट्वीट की बात कर रहे हैं आप, मैं कह रहा हूं देश की बेटियों के साथ जंतर मंतर में क्या हुआ।
ट्वीट नहीं किए,
आप देखिए, इस देश का प्रधानमंत्री ऐसी भाषा बोल सकते हैं क्योंकि उन्होंने ऐसे कार्यक्रमों में साथ दिया है।
फिर तो आप अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि फिलिस्तीन किसी तरह मुकम्मल तरीके से जीते।
जीतेगा, जहां मस्जिद का ऐलान है वहां जाएंगे, बहुत जल्द आपसे मुलाकात होगी। लेकिन जो मैंने आपको बताया कि नमाज पढ़ते वक्त लोगों को मारा गया, दुआ करते हुए लोगों को मारा गया, ऐसे तर-, किताब खोल के तराबी पढ़ रहे हैं, ये पावन किताब है, इसको लातों से मार रहे हैं वो लोग।
जो पढ़ रहा है उसको भगा दे रहे हैं ये लोग। तो ये जुल्म ही तो है, है। जुल्म कोई भी करेगा फिर कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। जब बात मान सम्मान की आ जाती है, बात अपने ऊपर आ जाती है, बात अपने धर्म पे आ जाती है ना, तो बात चाहे राम की हो, चाहे रहीम की हो, चाहे अल्लाह की हो, चाहे किसी की हो, हम सब के लिए गर्दन कटवा देंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। दरअसल अगर आप वीडियो सोशल मीडिया पे देख रहे हैं तो comment कर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा कि आप इस युद्ध में यानी कि फ़िलिस्तीन और इजराइल के युद्ध में आप किनके समर्थन में हैं। शुक्रिया।
तो गाइस आप लोग भी बता सकते हैं आप किसके समर्थन में। जहाँ तक कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इसराइल को सपोर्ट कर रहा है इंडिया, यूएस भी उसको सपोर्ट कर रहा है और इसराइल ऑलरेडी एक पावरफुल कंट्री है। और जैसा कि ये महंत जी ने बोला है बहुत फिलिस्तीन को सपोर्ट करने के लिए, आप लोगों के क्या विचार हैं आप लोग comment कर सकते हैं, क्योंकि ये जो चैनल है पूरा का पूरा comment बेस है, क्योंकि कमेंट्स आप लोग करते हैं उसी पर ही वीडियोस बनती हैं, आपके विचारों से ये सब कुछ चलता है। तो आप लोग अपने विचार जरूर कमेंट्स में करिए। आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को और आप चाहते हैं आपको ऐसे reaction videos भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को भी तो गाइस शेयर जरूर करें दोस्तों के साथ ताकि सबको ये पता चलता रहे।
लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
तो उम्मीद है नेक्स्ट और किसी भी रिएक्शन वीडियो में मिलेंगे। तो तब तक के लिए thank you so much for watching. Bye bye guys, see you guys, take care guys.